साथियों, HTML किस प्रकार यूज़ करेंगे, HTML क्या होता है, HTML कैसे चलाएंगे, हम वेब पेज डिज़ाइन HTML के ज़रिए कैसे करेंगे, इसके लिए मैंने बिगिनर्स के लिए एक सीरीज़ बनाई थी जिसके अंदर मैंने बहुत सारे टैग्स, बहुत सारे वीडियो बनाए हुए हैं। कुछ एक टैग्स बचे हैं जिनको भी मैं आगे करवा दूंगा। और आज का वीडियो भी HTML के ऊपर ही है। ये एक डिमांड वीडियो है। बहुत से यूजर्स ने पूछा है कि सर HTML और HTML5 में क्या अंतर है, कौन सा अच्छा है, क्या क्या डिफरेंस है इसके अंदर, ये सारा हम जानेंगे इस वीडियो में। तो इसमें अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। तो सबसे पहले जिक्र करते हैं HTML शुरू कब से हुआ था। HTML शुरू हुआ था 1991 में। जिस प्रकार आप लोग कोई एप्लीकेशन यूज़ करते हैं, कोई सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं और समय दर समय उनकी अपडेट्स आती रहती हैं, इसी प्रकार HTML भी समय समय पर अपडेट होता चला गया। इसके बाद जब 1991 के बाद HTML update हुआ, वो था 1995 में, तब आ गया था HTML 2.0। वैसे इससे पहले भी एक वर्जन आ गया था HTML प्लस, वो 1993 में आया था, इसकी कम अहमियत है, लेकिन 95 में आया था 2.0। फिर आया HTML 3.2, ये 97 में आया था। फिर HTML 4.01 1999 में, और फिर XHTML 2000 में आया, और फिर जो HTML5 launch हुआ था ये हुआ था 2014 में। इनके अपडेट्स में कुछ डिफरेंस ये है कि इनमें से कुछ टैग्स हटा दिए गए और कुछ नए टैग्स ऐड कर दिए गए थे। जो टैग्स रिमूव कर दिए गए HTML5 में से वो टैग्स हैं frame tag, frame set, big center, strike, no frame, DIR etcetera. इस प्रकार के कुछ टैग रिमूव कर दिए गए और जो नए टैग ऐड करे गए हैं वो हैं audio tag, video tag, article, marks, source, progress, header and footer, canvas tag, nav tag और इसी प्रकार से 20 से ज़्यादा टैग हैं जो HTML5 में ऐड किए गए हैं। इसके अलावा इनपुट टाइप में भी कुछ एडिट किया गया है, उसमें date, time, search, email, tel, colour, number और URL, इस प्रकार कुछ वैल्यू नई ऐड की गई है इनपुट टाइप के अंदर भी। अब और डिफरेंस क्या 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 है वो भी जान लेते हैं एक टेबल के ज़रिए। HTML के अंदर डिक्लेरेशन काफ़ी लंबी होती थी। आप एग्जाम्पल भी देख सकते हैं किस प्रकार की डिक्लेरेशन हमको लिखनी पड़ती थी, काफ़ी सा कई लाइनें हो जाती थी, लेकिन अब डिक्लेरेशन HTML5 के अंदर काफ़ी स्मॉल है। दूसरा है वेक्टर ग्राफिक्स का, जो कि सपोर्ट तो करता था लेकिन उसके लिए हमको मदद लेनी पड़ती थी VML, flash, silver light, इस प्रकार की कुछ अदर टेक्नोलॉजी की। लेकिन HTML5 के अंदर वेक्टर ग्राफिक डायरेक्ट सपोर्ट करता है। मैथमेटिक्स इक्वेशन के लिए भी अच्छी टेक्नोलॉजी नहीं थी, जबकि HTML5 के अंदर मैथमेटिक्स इक्वेशन के लिए काफ़ी अच्छी टेक्नोलॉजी है।
जो कि मैथ एमएल के ज़रिए यूज कर सकते हैं। जियो लोकेशन पॉसिबल नहीं थी HTML के अंदर, जबकि HTML5 के अंदर जियो लोकेशन अवेलेबल है। HTML में टेम्परेरी डाटा को स्टोर करने के लिए कुकीज़ की मदद लेनी पड़ती थी, जबकि HTML file के अंदर SQL और डाटाबेस के ज़रिए हम स्टोर कर सकते हैं। HTML सभी पुराने ब्राउज़र को सपोर्ट करता है क्योंकि उसमें नई टैग शामिल नहीं है, जबकि HTML5 सभी नए ब्राउज़र को सपोर्ट करता है केवल क्योंकि उनमें से पुरानी टैग्स को हटा दिया गया है। एरर हैंडलिंग का भी डिफरेंस आता है। इसमें एक्यूरेट सिंटैक्स को हैंडल नहीं कर सकते थे, अब हम एक्यूरेट सिंटैक्स को हैंडल कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये कुछ डिफरेंस थे HTML और HTML5 के अंदर। इस डिफरेंस का मतलब ये नहीं है कि हम पहले वेब पेज डिज़ाइन नहीं कर पाते थे, अब कर पाते हैं। खाली ये अपग्रेड वर्जन है, धीरे-धीरे अपग्रेड होते रहते हैं। तो उम्मीद है दोनों के बीच का अंतर आप समझ गए होंगे, आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो इसी बात पे एक लाइक तो बनता है। और ये वीडियो आपको कैसा लगा इसके लिए हमें कमेंट्स में बताएं। हमारे वीडियोस को अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हमें सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।